लोकसभा चुनाव के नजदीक आते ही राम मंदिर निर्माण का मुद्दा एक बार फिर सियासी बयानों का हिस्सा बनता जा रहा है। अक्सर बीजेपी नेता राम मंदिर बनवाने का दावा करते हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने तो इस पर कानून लाने की ही बात कर दी। उन्होंने कहा कि अगर कोई विकल्प नहीं बचता तो केंद्र सरकार इसके लिए सदन में कानून ला सकती है। आगामी चुनाव को लेकर बीजेपी की धर्म Politics शुरू हो गई है। बीजेपी के नेताओं ने पूरे जोर शोर से 2014 की तरह इस बार भी राम नाम अलापना शुरू कर दिया है। लेकिन लगता है कि उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य को कुछ ज्यादा ही जल्दी है, तभी तो उन्होंने इस मसले पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करने की बात कहने वाले सीएम योगी से दो कदम आगे बढ़कर बयान दिया है। मौर्य ने राम मंदिर निर्माण के लिए प्रतिबद्धता जाहिर करते हुए कहा कि अगर कोई विकल्प नहीं बचता तो केंद्र सरकार इसके लिए सदन में कानून ला सकती है। उन्होंने कहा कि राज्यसभा में बीजेपी के पास बहुमत न होने की वजह से अभी इसमें दिक्कत आ सकती है। संसद में हमारे पास पर्याप्त संख्या नहीं है। अगर हम लोकसभा में कानून लाते हैं तो राज्यसभा में कम संख्या होने के चलते हम निश्चित रूप से हार जाएंगे, लेकिन जैसे ही हमारे पास बहुमत होगा सरकार कानून लाने में जरा भी देरी नहीं करेगी। उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य के इस बयान पर सियासी घमासान छिड़ सकता है, इसलिए उन्होंने पहले ही अपना बचाव करते हुए सुप्रीम कोर्ट का सहारा ले लिया। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि राम मंदिर का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और इस पर लगातार सुनवाई चल रही है। हमें आशा है कि जल्द ही इस पर फैसला आएगा। भले ही बीजेपी ने सुप्रीम कोर्ट से मंदिर निर्माण के पक्ष में फैसला आने की उम्मीद जता दी, लेकिन उन्होंने जो बयान दिया है उससे साफ है कि बीजेपी को सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार नहीं है। वो चुनाव से पहले जनता को लुभाने के लिए कुछ भी कर सकती है। DB Live की रिपोर्ट।